नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, पिछले दो से तीन महीनों से रशिया और यूक्रेन के बीच टेंशन एक बहुत ही ज्यादा बढ़ी हुई है। इधर रशिया बिल्कुल भी पीछे हटने का नाम नहीं ले रहा है। तो दोस्तों, खबर कुछ ऐसी निकलकर सामने आई है कि रशिया की तरफ से अपने छह युद्धपोतों को बाल्टिक सागर से होते हुए भूमध्य सागर की ओर रवाना कर दिया गया है। और अब इस बात को कंफर्म रूस के रक्षा मंत्रालय की तरफ से भी कर दिया गया है। इसी के साथ साथ रूस के रक्षा मंत्रालय की तरफ से यह भी कहा गया है कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर ये युद्धपोत भूमध्य सागर में एक नौसैनिक अभ्यास भी करने वाले हैं। और अब अमेरिका और कई देशों का ये कहना है कि रशिया की तरफ से इस रीजन में कुछ बड़ा धमाकेदार करने की कोशिश की जा रही है। इसी वजह से ही रशिया की तरफ से युद्धपोतों को भूमध्य सागर में भेजा जा रहा है। अब एक्सपर्ट्स की साइड से यह भी कहा जा रहा है कि रशिया भूमध्य सागर के बाद इन युद्धपोतों को ब्लैक सी में भेजने वाला है। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि अमेरिका और अमेरिका के कई सहयोगी देश पहले ही ब्लैक सी में अपने युद्धपोत को लेकर गश्त लगा रहे हैं। और अमेरिका की तरफ से पहले ही यूक्रेन को ब्लैक सी में फुल्ली प्रोटेक्शन दी जा रही है ताकि रशिया ब्लैक सी के थ्रू यूक्रेन के ऊपर अटैक ना कर दे। रशिया की तरफ से भूमध्य सागर में इन युद्धपोतों को इसलिए भेजा जा रहा है क्योंकि अगर एक बार इन युद्धपोतों की एंट्री ब्लैक सी में हो गई तो फिर रशिया काफी आराम से यूक्रेन के ऊपर अटैक कर सकता है। और अगर फ्यूचर में रशिया और यूक्रेन के बीच युद्ध हो भी जाता है तो इन युद्धपोतों की इस युद्ध में एक अहम भूमिका रहने वाली है। और दोस्तों, आपको बता दें कि इन छह युद्धपोतों में से पांच युद्धपोत तो 775 रोपोचा क्लास एम्फीबियन वॉरफेयर शिप्स हैं और इसमें से एक प्रोजेक्ट 11711 इवान ग्रेन क्लास की लैंडशिप है। और इन छह युद्धपोतों में से तीन युद्धपोतों को तो रशिया की तरफ से पहले ही बाल्टिक सागर से भूमध्य सागर की ओर रवाना कर दिया गया है। इसी के साथ साथ रशिया की तरफ से इन तीन युद्धपोतों के पीछे पीछे ही बचे हुए तीन युद्धपोतों को भेज दिया गया है। पहले तीन युद्धपोत तो इंग्लिश चैनल को क्रॉस कर कर दक्षिण की ओर तेजी से रवाना हो चुके हैं। बचे हुए तीन युद्धपोत खराब मौसम की वजह से अभी उत्तरी सागर तक ही पहुंच पाए हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि एम्फीबियन वॉरशिप इतनी ज्यादा घातक वॉरशिप होती है कि आप इन वॉरशिप के अंदर काफी आराम से टैंक, आर्मर्ड व्हीकल्स, मिसाइल और सैनिकों को काफी आराम से आप इन शिप के अंदर कैरी कर सकते हैं। और इस तरीके की वॉरशिप को स्पेशली ही समुद्री तट पर हमला करने के लिए डिजाइन किया जाता है। और इनकी सबसे स्पेशल बात यह होती है कि ये खराब मौसम में भी काफी आराम से समुद्र में चल सकती हैं। अब इन छह युद्धपोतों की वजह से रशिया और यूक्रेन के बीच हमें बड़ी टेंशन देखने को मिल सकती है। Thanks for watching this video. Have a good day.